इस समय जो है छत्तीसगढ़ व्यापम में बहुत बड़ी खबर जो है आप लोगों के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आ रहा है। SI के 975 पोस्ट के बारे में देखिए, SI भर्ती परीक्षा के प्रीलिम्स जो है आपका हो चुका है। प्रारंभिक लिखित भर्ती परीक्षा जो उनतीस जनवरी को जो है हुआ था, उनतीस जनवरी को आपका एग्ज़ाम्स हुआ था, रिज़ल्ट भी आ चुका है, लेकिन अभी तक जो है आपका मेरिट लिस्ट जो लिस्ट जारी होना है 975 पोस्ट के लिए 20 गुना स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा, यानी कि 19,500 स्टूडेंट का जो है इसमें सिलेक्शन जो है होने वाला है, 19,500 स्टूडेंट का। तो लिस्ट अभी तक जो है निकल कर नहीं आया है। इसी के साथ जो है मुख्य भर्ती परीक्षा जो आपका मेंस एग्ज़ाम्स होना है, मेंस के लिए आपका सिलेबस जो है जारी कर दिया गया है। सिलेबस जारी किया है तो ये काफ़ी अच्छे अपडेट्स आप सभी के लिए। देखिए सिलेबस जारी हुआ है तो आप जो है तैयारी भी अच्छे से कर सकते हैं। सिलेबस जारी हो गया तो आप अपना पढ़ाई अच्छे से अच्छे तरीके से कर पाएंगे। अगर हम जहाँ तक बात करें एग्ज़ाम्स की कि एग्ज़ाम्स कब होगा, तो आवेदन की जो लास्ट डेट रहेगा वो 16 अक्टूबर और परीक्षा के दिनांक की बात करें तो 6 नवंबर 2023 को ही आपका SI भर्ती परीक्षा में मेंस एग्ज़ाम्स आपका होने वाला है। क्योंकि अभी तक जो है छत्तीसगढ़ में कहीं ना कहीं आपका आरक्षण का मामला चल रहा है और इन आरक्षण मामलों मामलों के बीच में रिज़ल्ट किसी भी तरह से जो आपका प्रीलिम्स हो चुका है SI का, लेकिन किसी भी तरह से आपका जो है लिस्ट जारी नहीं किया गया है। 20 गुना जो उन्नीस हज़ार पाँच सौ स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है मेंस एग्ज़ाम्स के लिए, उसका लिस्ट अभी तक जारी नहीं किया गया है। तो ये मान के चल सकते हैं कि 16 अक्टूबर तक आपको आवेदन की लास्ट डेट रहेगा। 6 नवंबर को आप लोगों का 6 नवंबर 2023 को एग्ज़ाम्स होने वाला है। तो SI मेंस भर्ती परीक्षा का आखिरकार जो है कट ऑफ जो है कितना जाएगा। देखिए SI भर्ती परीक्षा में प्रारंभिक लिखित भर्ती परीक्षा जो हुआ था, इसमें किसी भी प्रकार के एग्ज़ाम्स में माइनस मार्किंग नहीं था, निगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं था। आपने सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इस बार आपका मेंस में जो है माइनस मार्किंग होगा, निगेटिव मार्किंग जो है देखने को मिल पाएगा। और ऊपर से आपको जो है मेंस में लिखना है, जी हाँ मेंस एग्जाम्स में आपको लिखना है, इसमें टिक करने के लिए नहीं दिया जाएगा। तो आखिरकार SI मेंस भर्ती परीक्षा का कट ऑफ कितना जाएगा, S C, S T, O B C और जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट का कितने नंबर में सिलेक्शन होगा, कैटेगरी वाइज बताऊंगा कौन से सब्जेक्ट से कितने अंकों के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन से बुक्स आपको पढ़ना चाहिए जिससे कि आप एग्ज़ाम्स में अच्छे से नंबर ला सके और आप जो है एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर पाएंगे। हर एक एक छोटी सी छोटी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा ताकि आपको और अच्छे से बेहतर नॉलेज मिल पाएगा और आप एग्ज़ाम्स में डेफिनेटली एक अच्छे से नंबर जो है ला सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि सूबेदार, उप निरीक्षक, संवर्ग, प्लाटून कमांडर चयन प्रक्रिया, मुख्य लिखित भर्ती परीक्षा हेतु पाठ्यक्रम, यानी कि आपका SI भर्ती परीक्षा के मेंस का जो है सिलेबस आप लोगों के लिए जारी कर दिया गया है। तो SI भर्ती परीक्षा का मेंस का सिलेबस किस तरीके से होने वाला है, हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा में दक्षता, तो हिंदी का ये पूरे व्याकरण जो एग्ज़ाम्स में पूछे जाएंगे, जिसमें आपका हिंदी एवं अन्य भारतीय भाषाएं, हिंदी वर्णमाला, व्याकरण, पर्यायवाची, विलोम शब्द, एकार्थी शब्द, तत्सम एवं तद्भव, उपसर्ग एवं प्रत्यय, संधि एवं समास, हिंदी में लोकोक्तियाँ व मुहावरे, छत्तीसगढ़ की लोकोक्तियाँ, मुहावरे, त्रुटि से संबंधित अनेकार्थी शब्द, वाक्य संशोधन कारक, वाक्यांशों के लिए शब्द निर्माण, रस, छंद, अलंकार, हिंदी के प्रसिद्ध कवि, लेखक एवं उनकी जो है प्रसिद्ध रचनाएं, छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध कवि, लेखक एवं उनकी हिंदी एवं छत्तीसगढ़ी जो है रचनाएं, ये सभी चीज़ें जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। साथ में अपठित बोध, जिसमें गद्यांश, शीर्ष सारांश एवं प्रश्न, पद्यांश में शीर्ष सारांश एवं प्रश्न। तो हिंदी के प्रश्न जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है, बहुत ही मायने रखते हैं आपके SI भर्ती परीक्षा के मेंस एग्ज़ाम्स के लिए। तो यदि आप हिंदी के अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं, जिसमें आप चाहते हैं कि आपको व्याकरण के बारे में जो है कंप्लीट डिटेल्स और नॉलेज मिल जाए और व्याकरण के बारे में ऐसी कोई भी जानकारी ना हो जो जानकारी आपको पता ना रहे, तो हिंदी के व्याकरण की तैयारी यदि आप अच्छे से करना चाहते हैं तो इसके लिए आप जो है दिल्ली आईएएस एकेडमी का बुक ले सकते हैं। जी हाँ, यदि आप दिल्ली आईएएस एकेडमी के बुक से यदि आप एग्ज़ाम्स की तैयारी करेंगे, आपको जो है हिंदी के जो स्वर, व्यंजन, अक्षर, वर्तनी, संज्ञा, समास, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश है, इन सभी एग्ज़ाम्स की तैयारी ये इस बुक से आप जो है कर सकते हैं, जिसमें टू द पॉइंट सभी चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता है और आप अच्छे से एनालिसिस कर सकते हैं। देखिए, जब भी आप तैयारी करते हैं आपको एनालिसिस करना है उस सब्जेक्ट के बारे में, जितना हो सके डीपली से डीपली आपको नॉलेज जो है नॉलेज इकट्ठा करने की कोशिश करना है। जितना ज़्यादा आपके पास नॉलेज होगा उतना ही आप लोगों के लिए बेहतर होगा, उतना ही ज़्यादा आपको जो है अपॉर्चुनिटीज़ जो है मिल पाएगा, उतने ही आप लोगों के लिए बेनिफिट्स जो है होने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं इंग्लिश के। तो इंग्लिश में आपके एग्ज़ाम्स में जो है ग्रामर्स आएंगे। ग्रामर्स में आपके एग्ज़ाम्स में एसे राइटिंग, जी हाँ, इसमें एसे भी आएगा आपको, एसे राइटिंग और हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन, आपको जो है ट्रांसलेशन जो है आना चाहिए। आपको ये लगता था कि दसवीं तक तो ट्रांसलेशन आता है, उसके बाद आगे ट्रांसलेशन नहीं आता, ऐसा नहीं है। आपको जितने ज़्यादा आप जो टेंथ है, ट्वेल्थ है, उन सभी क्लासेस में जो पढ़ते हैं वही आगे के आगे कॉलेज हो या फिर कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स हो, उन सभी में पूछे जाते हैं। तो हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन आएगा, English to Hindi translation, tense, modals, article, voices, narration, preposition, clause, ये आपके इंग्लिश में पूछे जाते हैं। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका इंग्लिश, जिसमें टेंस भी आएगा, tense, voice, narration, conjunction, preposition, article, degree, question tag, one word substitution, subordinate, coordinate, finite verb, non finite verb, precis writing.
ये सभी इंपॉर्टेंट है। तो इंग्लिश की तैयारी यदि आप अच्छे से करना चाहते हैं तो इसके लिए आप जो है इसेंशियल इंग्लिश, जी हाँ, आप जो है इसेंशियल इंग्लिश रश्मि दिशा पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं, जिससे आपको इंग्लिश के बारे में जो है कंप्लीट नॉलेज मिल पाएगा और आप लोग इंग्लिश में बहुत अच्छे से बेहतर नंबर जो है आप ला सकते हैं। तो यदि आप इसेंशियल इंग्लिश रश्मि सी दिशा पब्लिकेशन के बुक्स इंग्लिश की तैयारी करेंगे, इंग्लिश की प्रिपरेशन करेंगे, आपको बेहतर से बेहतर नॉलेज, अच्छे से अच्छे जानकारी, अच्छे से अच्छे नॉलेज जो है मिल पाएगा और आप लोग इंग्लिश में जो है बहुत ही अच्छे से नंबर जो है ला सकते हैं। और कोई भी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम मुश्किल नहीं है, आप सभी कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स को जो है क्वालिफाई कर सकते हैं। बस इसके लिए आपको जो है तैयारी करना होगा, इसके लिए आपको जो है अच्छे से प्रिपरेशन करना होगा, अच्छे से मेहनत करना होगा। तो छत्तीसगढ़ में SI भर्ती परीक्षा का मेंस एग्ज़ाम जो है होने वाला है, तो मेंस एग्ज़ाम्स के लिए थोड़ा सा इंतज़ार आपको करना होगा। मेंस एग्ज़ाम्स के लिए जल्द ही आप सभी स्टूडेंट के लिए जो है नई नोटिस, नए नोटिफिकेशन जो है निकल कर आया जाएगा। तो इसके लिए और कोई छोटी बड़ी जब भी कोई अपडेट्स आएगा नई नोटिफिकेशन के साथ, वो नोटिफिकेशन मैं आप सभी को अवश्य रूप से बता दूंगा। तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट्स है। ASI भर्ती परीक्षा में मेंस के लिए 975 पोस्ट जो है होने वाला है और अभी तक जो है प्रीलिम्स का जो है लिस्ट अभी जारी नहीं किया गया है कि कितने स्टूडेंट का आखिरकार सिलेक्शन जो है होने वाला है। तो इसके लिए जब नई अपडेट्स आएगा तो आप सभी को अवश्य रूप से बता दूंगा। तो चैनल के साथ बने रहिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रख लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं आप लोगों तक जो है जानकारी सबसे पहले जो है मिल पाए। अगर आप लेटेस्ट टाइम पर जानकारी पाना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ज़रूर रखना ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं आप लोगों को जानकारी जो है सबसे पहले मिल पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।